तो आज के अब्ली में हम बात करने वाले हैं पर Aeron's का सब उफर जो कि Single Base रहेगा और Dual Base भी रहेगा तो दोनों Base का Price, Specification Details हम बात करेंगे इसमें Speaker कौन सा लगा हुआ है और कितने Watt का Speaker लगा हुए वो सारे Details हम देखने वाले हैं तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसका Model के बारे हम बात करेंगे तो AI 118 Sub जो कि इसका Model Number है इसके बारे हम बात करेंगे तो पंदरसवाट अर्वेस पार में आपको ये Base देखने को मिल जाता है इसका Design जो है वो काफी यूनिक है और काफी अलग है लेकिन अगर हम समझना चाहें तो एक Simple Way में हम समझ सकते हैं जैसा कि मैं आपको बता दूँ इसका जो Design रहेगा वो मैं आपको अंदर से भी दिखाने वाला हो कि इस परकार से है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ इस परकार से है मतलब इधर आपका speaker होता है मतलब आपका अगर front से आप देखेंगे base को तो आपका left side आपका speaker का जो front side रहेगा वो उसका ear pass रहेगा and right side आपका back side का ear pass का जगर होल रहेगा तो हम ऐसा समझ सकते हैं कि यह एक छोटा mini scoop type से यह काम कर सकता है मतलब इस type से मतलब है बनाया हुआ लेकिन इसका जो design है वो थोड़ा अंदर जो है वो अलग हो सकता है लेकिन यह लगभग scoop type से भी इसको मान सकते हैं क्योंकि इसका जो right side में जो ear gap दिया हुआ है वो घूम करके है मतलब जो scoop में होता है same उसी परकार से है लेकिन थोड़ा सा इसका design थोड़ा सा अलग type से आपको देखने को मिलता है लेकिन हम समझने के लिए कुछ इस परकार से हम बोल सकते हैं और यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं यह है dual base जो की है इसका model number sub 828 जो की आप देख सकते हैं finishing काफी अच्छा है और quality के मामले में आप जानते हैं Indian product है और Indian made है तो काफी अच्छा रही रहेगा और इसका pain का quality काफी अच्छा होता है और यहाँ पर आप देख सकते हैं single base तो हम दोनों base का price details हम देख लेते हैं और आप side में आप देख सकते हैं यहां से आपका year आएगा main year यहीं से आएगा मतलब सबसे ज़्यादा जो vibration और punch जो भी आपका year रहेगा वो सबसे ज़्यादा यहां से आने वाला है आपका और side आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको holes देखने को मिलते हैं तो यह आपका main year gap है हम इस type से बोलेंगे और यह आप देख सकते हैं अंदर में थोड़ा सा turn लिया हुआ है तो यह same scope type से ही है और अगर हम वही चीज़ अगर हम left side देखते हैं तो आपको मैं दिखाता हूँ इस speaker कैसे लगे हुए है इसमें speaker जो है front में लगा हुआ है और इसका specification मैं आपको बता दूँ तो चले इसका specification देख लेते हैं इसका model जो है AI 118 sub जो कि इसका RMS power 1500 watt है और peak power 6000 watt है मतलब यह next level मतलब यह इसका last होता है चुकि अगर इसमें आप 6000 watt का output देते हैं तो यह लगभग 4 second 5 second में speaker जल जाएगा और impedance atom है frequency response 40 hertz से लेकर के 150 hertz तक आपको frequency देखने को मिल जाता है speaker आप देख सकते हैं इधर left side से अगर आप देखेंगे तो speaker आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाते हैं speaker जो है front loaded ही है कोई भी आपर TB या फिर curve यह इस type से नहीं है same to same आपका front base type से ही बस इसका design थोड़ा अलग type से किया हुआ है अब हम बात करते हैं इसके back panel, back plate और back look कैसा आपको देखने को मिलता है साथी साथ इस वाले base का price कितना होगा और इसमें मैं आपको यह बता दूँ कि इसमें 15.8 का RMS power का speaker लगा हुआ है और speaker जो है वो freight magnet है जी हाँ guys, freight magnet का आपका speaker हो जाता है जो कि थोड़ा सा weighted आपका base होगा लगभग 40 किलो के आसपास और इसका आप देख सकते हैं design side view आपको कुछ इस परगार से आपको base का design देखने को मिलता है जिसमें की handle आपको single handle देखने को मिलते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे ये dual base में दो handle मिलते हैं simple जो की छोटा छोटा है जिससे की हमारा काम हो सके और बड़ा handle नहीं है जिससे की vibration आने का जो chance है वो कम से कम होगा और पीछे आप देख सकते हैं back plate जिसमें की आपका इधर से आपका पीछे से speaker लगेगा और यहाँ पर जो है erons का फुरा specification details दिया हुग है जो की आप check out कर सकते हैं और इस speaker इसमें दो इस speaker लगाए गए हैं जिससे की आप parallel दो बेस आप connection कर पाएं तो कुछ ऐस प्रगार से आपको देखने को मिलते हैं बेस अब हम बात करते हैं dual base के बारे में तो dual base में अगर हम पीछे back plate में बात करें तो इसमें भी आपको दो इस speaker आपकेट मिल जाते है साथी साथ airons का branding और model number mention किया हुए है जो कि सब 828 है 248 rms power है peak power इसका 9600 है और इसका जो dual मतलब इसमें dual 18 inch का neodymium magnet वाला speaker लगा हुए है मतलब neodymium speaker इसमें लगा हुए है और 4 inch voice coil में 1200 rms power का speaker जो है लगा हुए है जिसमें की एक cabinet में दो speaker लगा हुए है इसका impedance 4 ohms बन जाता है frequency response आपको यहाँ पर 35 हर्ट से लेकर के 150 हर्ट का frequency आपको देखने को मिल जाता है इस वाले base का price के बारे में भी हम बात करेंगे जो कि मैं एक piece का price का बारे में बात करूंगा जो कि आपने देखा यहाँ पर AI 118 sub का price एक piece का price 45,000 रुपे एप्रोक्स कम ज्यादा हो सकता है 4,000-2,000 जो भी होगा वो थोड़ा बहुत अप डाउन हो सकता है और यहाँ पर हम बात करें सब 828 का price तो यह एप्रोक्स आपको एक piece अगर आप एक dual base लेते हैं तो यह आपको लगबग 75,000 के आसपास या फिर 80,000 के आसपास इसके बीच में आपको मि 4,000 के आसपास में वो आपको मिल सकता है मार्केट में तो सारफ डिटरस्मान आपको दे दिया है और आपका जो सब 828 है वो आपका dual base है जो कि 248 का एक complete base हो जाता है नियो डिमी मेगनेट है तो थोड़ा सा महंगा आपको लग रहा होगा फिलाल लाइट वेड है तो काफी इच्छा रहेगा तो चलिए आज के वीडियो मस इतना ही था और प्राइज डिटरस्मान आपको दे दिया है तो वीडियो कैसा लगा निचे कमेंड बोक्स से मताएगा और वीडियो को लाइक से और चला लग सब्सक्राइब कर जीएगा मिलता है किसी नए इंटरस्टिंग तब तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम